गर्मियों का मौसम शुरू होते ही टैनिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है। स्किन हमारी बहुत ज़्यादा काली पड़ जाती है और काली सी परत जम जाती है स्किन के ऊपर, डल हो जाती है हमारी स्किन। लेकिन आज जो मैं Remedy लेकर आई हूँ उसका इस्तेमाल करने के बाद गर्मियों के मौसम में आपको कभी भी टैनिंग की शिकायत नहीं रहेगी। और यदि टैनिंग हो भी गई है तो एक ही बार में जितनी भी टैनिंग है वो पूरी तरीके से हट जाएगी। बहुत ही जादुई सी Remedy दोस्तों, करके देखिएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। चलिए तो ज़्यादा समय नहीं लूँगी आपका, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। सबसे पहला और हमारा जो हीरो इंग्रेडिएंट है वो है आलू। आलू को अच्छे से धो लीजिए, उसके बाद ही आपको इसको अच्छे से छिलका निकाल करके इसको ग्रेट करके आपको यूज़ करना है। तो आलू का जूस हमें चाहिए होगा दोस्तों, इसके लिए मैं ग्रेटर की मदद से आलू को पहले ग्रेट कर लूँगी। आप चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करके भी इसका जूस आराम से निकाल सकते हैं। आलू जो है आपकी स्किन टोन को लाइटन करने का काम करता है, आपकी स्किन पर से टैनिंग को दूर करता है। तो बस ग्रेट कर रही हूँ मैं यहाँ पर और इसको ना अच्छे से आपको दबाते हुए, प्रेस करते हुए इसका पूरा जूस निकालना है। बहुत ही आसानी से आलू का जूस निकल जाता है। पूरे आलू का यहाँ पर मैं इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, केवल आधा ही आलू हमें लगने वाला है और आधा जो आलू है उसको सब्जी वगैरह में आप यूज़ कर लीजिए। तो देखिए इसको प्रेस करेंगे ना तो बहुत ही आसानी से इसका सारा का सारा जूस जो है वो निकल आता है। आप चाहें तो छन्नी की मदद से भी निकाल सकते हैं। मैं डायरेक्ट यहाँ पर आलू के, आलू को ले करके इसको निचोड़ करके इसका पूरा रस निकाल रही हूँ। ये देखिए काफ़ी सारा एक से डेढ़ चम्मच के करीब यहाँ पर आलू का रस हमने निकाल दिया है। नींबू का रस इसमें आपको ज़रूर मिलाना है। नींबू की सीड्स आप निकाल दीजिए, इसका रस इसमें ज़रूर मिलाइए, क्योंकि आपकी स्किन टोन को बहुत तेज़ी से लाइटन करने का काम करता है, टैनिंग को बहुत तेज़ी से रिमूव करता है। देखिए ज़्यादा नींबू का रस नहीं, केवल तीन से चार बूंदें ही नींबू के रस की मैंने मिलाई है। अगर आपको नींबू का रस सूट नहीं करता है चेहरे पे तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर टमाटर का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप जो ऑरेंज होता है ना संतरा, उसका भी रस यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी स्किन टोन को जो लाइटन करेगी, आपकी स्किन की प्रॉब्लम को सॉल्व करेगी दोस्तों, वो है यहाँ पर फिटकरी का पाउडर। तो बिल्कुल एक बड़ी सी फिटकरी का टुकड़ा यहाँ पर, तो उतना सारा तो हमें नहीं लगने वाला है, थोड़ा सा हमें यहाँ पर पाउडर लगने वाला है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर फिटकरी ले रही हूँ और उसका पाउडर हम अच्छे से कूट करके बना लेंगे। तो करीब आधा चम्मच पाउडर हमें यहाँ पर फिटकरी का लगने वाला है। दोस्तों ये तीन चीज़ें काफ़ी हैं आपकी सारी परेशानी को, स्किन की परेशानी को दूर करने के लिए। बस फिटकरी का पाउडर इसे मिला करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप इसको पूरे फेस के साथ साथ पूरी बॉडी पर भी अप्लाई कर सकते हैं, बस आंखों के आसपास आपको अप्लाई नहीं करना है। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कितनी बार और कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है। आपको लेना है कॉटन बॉल, तो कॉटन बॉल की मदद से आप डिप करके इसको अपने चेहरे पर लगाइए। चेहरा आपका बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, कोई मेकअप, धूल मिट्टी, पसीना आपके चेहरे पर नहीं होना चाहिए। अच्छे से चेहरे को धो लीजिए, पोंछ लीजिए, उसके बाद आप इसको अप्लाई कीजिए, जिससे कि आपको इसका बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। आप इस Remedy को ना अच्छे से लगाइए अपने पूरे स्किन पर, आप अपने चेहरे पर लगाइए, अपनी गर्दन पर लगाइए, आप इसे अपने हाथ पैरों पर भी लगा सकते हैं बच जाए तो। और जहाँ पर भी आपको झाइयाँ हैं, पिगमेंटेशन है, वहाँ तो आपको अप्लाई करना ही है, जिससे कि झाइयाँ भी आपकी बिल्कुल क्लीन हो जाएंगी, चली जाएंगी। दोस्तों, जब तक मैं इस Remedy को अपने चेहरे पर लगा रही हूँ तब तक आप मुझे बताइए आप मेरी इस वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं। कमेंट करके बताइएगा आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगली वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको thanks कह सकूं। मेरा पिछला thanks जाता है शारदा टेकवानी जी को, जो कि जोधपुर राजस्थान से हैं। दोस्तों, इस Remedy को कम से कम हफ्ते में तीन बार आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। ज़्यादा समय नहीं मिल पाता तो कम से कम दो बार तो हफ्ते में ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। बस जैसे ही कॉटन बॉल से आपने अप्लाई कर लिया, हल्के हाथों से ना आपको मसाज भी करनी है, जिससे कि सारा जो भी पोषक तत्व है ये आपकी स्किन के अंदर तक जाकर काम कर सकेगा। एक हफ्ते के अंदर अंदर आप देखेंगे दोस्तों, जितने भी पिंपल्स के निशान हैं, जो झाइयाँ हैं, वो सब आपकी धीरे धीरे करके हल्की होती हुई आपको नज़र आएंगी। और आपका स्किन टोन भी बिल्कुल इवन होता जा रहा है। आपकी स्किन पर से जितने भी दाग धब्बे सब गायब होते हुए आपको नज़र आएंगे और टैनिंग भी बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। और यकीन मानिएगा आपके आसपास वाले भी नोटिस करने लगेंगे कि आपकी स्किन पहले से ज़्यादा ग्लोइंग हो गई है। दोस्तों, अगर आप इस Remedy को रात में सोने से पहले इस्तेमाल करेंगे तो इसका रिजल्ट और भी अच्छा आएगा। तो जैसे मैं आपको अप्लाई करके बता रही हूँ, सेम उसी तरीके से आपको अप्लाई करना है। बस इसको आपको रखना है दस मिनट के लिए, उसके बाद आपको वॉश कर लेना है। तो देखिए दोस्तों, दस मिनट हो चुका है। अब Remedy बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो चुकी है। अब इसको मैं वॉश कर दूंगी। दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।